आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अपने Android Phone से, Android के मोबाइल फ़ोन से cryptocurrency की Mining कैसे करें और करके भी दिखाने वाला हूँ। बट थोड़ा सा शुरू से शुरू करते हैं। जितने भी cryptocurrencies होती हैं इनको कोई गवर्न तो करता नहीं है, तो इनके ट्रांजैक्शन को वेरीफाई जो करता है वो होता है माइनर। वो अपने हार्डवेयर पावर का यूज़ करके, जिसे Mining कहते हैं, हार्डवेयर पावर का यूज़ करके इन ट्रांजैक्शंस को कंप्लीट कराता है और बदले में उसे कुछ cryptocurrency रिवॉर्ड में मिलती है। अगर आपने मेरा लैपटॉप से bitcoin Mining कैसे करेगा वीडियो देखा होगा तो आप इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझते होंगे। तो अभी प्रॉब्लम क्या है कि बिटकॉइन जो है वो टेरा हैश में माइन होता है, यानी कि छोटे मोटे हार्डवेयर बिटकॉइन को माइन नहीं कर पाएंगे। बिटकॉइन की Mining पहले ही काफ़ी ज़्यादा हो गई है और अब बिटकॉइन माइन करने के लिए स्पेशली एसिक माइनर्स आते हैं, बिटमेन कंपनी के भी आते हैं। आप वो सब लगा करके cryptocurrency की Mining कर सकते हो, बट वो हार्डवेयर महंगे आते हैं, दो लाख तीन लाख आपका लग जाएगा आपको Mining स्टार्ट करने में। बट अभी भी कई cryptocurrencies हैं जो नई हैं मार्केट में और जिनको आप अपने मोबाइल फ़ोन से या अपने लैपटॉप कंप्यूटर से भी माइन कर सकते हो। अब मैं इस वीडियो में आपको जिस cryptocurrency को माइन करने के बारे में बताने वाला हूँ, आप उसको बेच भी सकते। वो cryptocurrencies डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज में लिस्टेड हैं और उनकी एक वैल्यू भी है। तो चलिए आपको पूरी डिटेल बताता हूँ। तो देखो, इस क्रिप्टो का नाम है वीरस, आई मीन इसकी वेबसाइट है। मैं आपको किसी भी चीज़ का लिंक डिस्क्रिप्शन में नहीं दूंगा क्योंकि जैसा आपको पता है Mining क्या करता है, वो हमारी हार्डवेयर पावर को एक्सट्रीम लेवल पे यूज़ करता है और इस केस में हमारा हार्डवेयर अच्छे से चल सके और कई सारी गाइडलाइंस की वजह से गूगल जो है वो प्ले स्टोर पे इन ऐप्स को अलाउ भी नहीं करता है और यूजुअली आपको कहता है कि भैया आप Mining मत करो। ऐसे पिछले कई सारे किस्से हो चुके हैं, इसलिए गूगल ने ऐसी पॉलिसी बना दी है। तो मैं आपको इन चीज़ों का लिंक नहीं दूंगा, आप गूगल पे सर्च करना और ध्यान रखना कि ऑफिशियल वेबसाइट पर ही जाओ। जैसे ये है वीरस डॉट आई ओ, ठीक है, internet, the internet of value, यहाँ पर आप इस cryptocurrency की Mining कर सकते हो। बट उससे भी पहले ये देख लेते हैं कि इस एक क्रिप्टो का प्राइस क्या है। जैसे मैंने ये एक वॉलेट में इसको लिस्टेड देख रखा है कि यहाँ पर अगर आप प्राइस देखो तो 1.17 डॉलर, ये सबसे नीचे है ना वीरस कॉइन, 1.17 डॉलर, कल ये 1.2 था तो अभी 0.03 गिर गया है। तो ये क्रिप्टो का प्राइस तो ऊपर नीचे होता ही रहता है, बट आप इस क्रिप्टो को माइन कर सकते हो और यहाँ से या फिर किसी और भी एक्सचेंज से आप इसको एक्सचेंज कर सकते हो, यूएसडीटी में, ट्रॉन में या जिस भी cryptocurrency में आप इसको एक्सचेंज करना चाहो, और फिर किसी भी सेंट्रलाइज एक्सचेंज में जा करके उसको बेच सकते हो और पैसे अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हो। ठीक है, लिस्टेड है, ये मैंने आपको दिखा दिया। अब आते हैं मेन टॉपिक पे कि माइन कैसे करना है। माइन करने के लिए वापस से इस वेबसाइट पे जा चलते हैं और इसमें मेन्यू में चल करके एक सेक्शन है इकॉनमी का, ठीक है, इकॉनमी के सेक्शन में चलते हैं। वैसे तो गेट वॉलेट है, अभी इसकी ज़रूरत पड़ेगी, मैं आपको सब बताता हूँ। देखो स्टार्ट Mining का ऑप्शन है, स्टार्ट Mining पे क्लिक किया, फिर उसके बाद ये हमें सारे रिसोर्सेज देगा कि किसकी मदद से Mining करनी है। पूरी डिटेल है, इनका खुद का भी एक पूल है। पूल क्या होता है कि एक होता है सोलो Mining होती है कि आप सिर्फ अपने हार्डवेयर से माइन कर रहे हो, ठीक है। अब चांसेस कम होते हैं कि आपको वो ब्लॉक हिट करेगा, आप उस ब्लॉक को माइन कर पाओगे। तो कई बार आपको रिवॉर्ड नहीं भी मिलता है, कई बार मिल जाता है। बट पूल में क्या होता है कि कई सारे लोग अपने अपने हार्डवेयर को एक साथ मिला करके अपनी हार्डवेयर पावर को एक साथ इकट्ठा करते हैं और उससे माइन करते हैं। तो माइन जो होता है वो रिवॉर्ड सबको थोड़ा-थोड़ा, जिसकी जितनी हार्डवेयर पावर यूज़ हुई थी उस हिसाब से उसको उसको रिवॉर्ड डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो जब भी कोई क्रिप्टो बहुत मतलब ज़्यादा हार्डवेयर एक्सटेंसिव होता है, ज़्यादा पावर एक्सटेंसिव होता है, बहुत ज़्यादा हार्डवेयर चाहिए होता है, तो लोग पूल का यूज़ करते हैं। बट जब शुरुआत में क्रिप्टो होता है तो लोग उसको सोलो भी माइन कर लेते हैं। जैसे बिटकॉइन भी पहले मोबाइल फ़ोन से माइन हो सकता था, अब बहुत मुश्किल है। अब मतलब लकी ड्रॉ ही है कि आपका ब्लॉक हिट हो जाए और आप एक बिटकॉइन माइन कर लो, यानी कि आपको six point two five something bitcoin मिल जाएगा अगर आपकी किस्मत अच्छी हुई। बट वो बहुत मुश्किल है तो उसको छोड़ ही देते हैं। अब इसमें दे चलते हैं। देखो ये सीपीयू से Mining करता है, ग्राफिक कार्ड Mining का ऑप्शन नहीं है, है आई थिंक ग्राफिक कार्ड में है मीडियम लेवल पे। मोबाइल फ़ोन्स में भी माइन कर सकते हो और आर्म के फ़ोन्स में भी माइन कर सकते हो, लेकिन एसिक माइनर जो टेरा हैश में Mining करता है, क्योंकि अगर एसिक माइनर अलाउ कर दिया इसने तो फिर हम एसिक माइनर्स माइन करेंगे, पूरा क्रिप्टो हम ही माइन कर लेंगे और किसी को मिलेगा ही नहीं, इसलिए एसिक माइनर नॉट पॉसिबल है। फिर अब आपको अपने किस डिवाइस में माइन करना है, मैं डेस्कटॉप के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। इस वीडियो में सिर्फ हम मोबाइल के बारे में बात करेंगे। तो देखो नीचे मोबाइल का ऑप्शन है, मोबाइल पे Mining डाउनलोड हियर पे क्लिक करते हैं। इनका एक Mining का ऐप है, वो ऐप हमें डाउनलोड करना पड़ेगा। तो ऐप डाउनलोड्स में क्लिक करना है और ये ए पी के डाउनलोड कर लेना है। ये ए पी के आपको प्ले स्टोर पे नहीं मिलेगा क्योंकि प्ले स्टोर की पॉलिसीज़ नहीं अलाउ करती हैं, बट हाँ ये आपको वेबसाइट पे तो मिल ही जाएगा। इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है और फिर ओपन करना है। देखो अब यहाँ पर क्या करना है, हमें सेटिंग करनी है। भैया माइन तो करना है, पर जो माइन करेंगे cryptocurrency वो हमारे ही वॉलेट में जाए, ऐसा नहीं है कि रैंडम किसी भी वॉलेट में चली जाए। तो ऐड सेटिंग्स पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर सबसे ऊपर है कि आप अपने माइनर का नाम दे सकते हो, कोई भी नाम। तो चलो मैं यहाँ पर दे देता हूँ StartUp Shouter, StartUp Shouter, ठीक है। ये मेरे Mining का नाम है, उस सेटिंग नेम। फिर उसके बाद माइनर नेम, ठीक है, इसको रहने देते हैं। सीपीयू आप कितना अलॉट करना चाहते हो, आ, फ़ोन में आठ कोर होते हैं ना, तो आप उसमें से कितने अलॉट करना चाहते हो। देखो आठ है, अगर आप आठों अलॉट कर दोगे तो पूरी हार्डवेयर पावर यूज़ होगी, ज़्यादा माइन होगा। बट आप बाकी के जो ऐप चलाओगे या बाकी कोई काम करोगे तो वो हल्का स्लो चलेगा। अगर आप चाहते हो कि आप अपने नॉर्मल यूज़ भी करते रहो, जैसे आपके पास कोई पुराना फ़ोन है तो माइन पे लगा के छोड़ दो, सारे कोड्स पे लगा करके। बट अगर आपका यूजुअल फ़ोन है जो आप यूज़ कर रहे हो, आपका रेगुलर फ़ोन है, तो फिर एक दो सी पी यू एनफ है या चार। तो चलो अभी दिखाने के लिए मैं आठ कर देता हूँ। फिर उसके बाद हमें चाहिए एक वॉलेट एड्रेस, वेरियस कॉइन का वॉलेट एड्रेस चाहिए जहाँ पर हम cryptocurrency mine होने के बाद रिसीव करेंगे। तो अब इसके लिए हमें क्या करना है, इनका जो वॉलेट है वो डाउनलोड करना है। तो वापस से वेबसाइट पे आ जाते हैं और मेन्यू के ऑप्शन में सबसे नीचे दिख जाएगा गेट वॉलेट। गेट वॉलेट पे क्लिक किया। अब ये डेस्कटॉप के लिए चाहिए, मोबाइल के लिए चाहिए, हमें मोबाइल के लिए चाहिए। तो ये तो वॉलेट तो प्ले स्टोर पे अवेलेबल है क्योंकि वॉलेट में कोई प्रॉब्लम नहीं है, Mining ऐप में प्रॉब्लम है तो वो नहीं है। तो वॉलेट हम प्ले स्टोर से ही डाउनलोड कर लेंगे। बट हाँ, आप ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू जाना ताकि कोई फालतू वॉलेट मत कर लो, पता लगा माइन आप कर रहे हो, निकाल कोई और रहा है, तो उससे बचने के लिए ऑफिशियल स्टोर से जाना। फिर जैसा कि हर वॉलेट में होता है, एक सीक्रेट फ्रेज मिलता है, आपको अपनी खुद की एक की मिलती है, आपको एक अकाउंट बनाना पड़ता है वॉलेट में। तो यहाँ पे गेट स्टार्टेड करके स्किप, क्रिएट माई प्रोफाइल, नाम कोई भी चूज़ कर लेते हैं, चलो StartUp Shouter ही लिख देता हूँ। नेक्स्ट किया, पासवर्ड क्रिएट करना है, न्यू वॉलेट पे क्लिक करना है। अब हमें एक चौबीस शब्द का सीड फ्रेज देगा, सीक्रेट की देगा, शो वन टू एट। चलो ठीक है, मैं इसका स्क्रीनशॉट लेते चलता हूँ। अभी आगे हमसे सवाल पूछेगा कि दूसरे नंबर पे कौन सा फ्रेज था, पंद्रहवें पे कौन सा, तेरहवें पे कौन सा था। ये सब डालने के बाद हमारा एक वॉलेट अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। अब वॉलेट अकाउंट बन गया। अब हमें क्या करना है, इसका एड्रेस लेना है और अपने माइनर में, Mining का जो ऐप है हमारा, उसमें डाल देना है। तो वो कहाँ से मिलेगा, ऊपर गए रसी, उसके बाद रिसीव पे गए, क्योंकि हमें जो माइन करेंगे वो हमें रिसीव करना है ना इस वॉलेट में। रिसीव किया, वापस से अपने माइनर में चलते हैं और यहाँ पर वॉलेट एड्रेस में अपना वॉलेट एड्रेस पेस्ट कर दिया, बस हो गया। अब आपके पास ऑप्शन है, आप पूल कौन सा सेलेक्ट करना चाहते हो। जैसे इतने सारे पूल्स हैं, आप कोई भी एक पूल सेलेक्ट कर सकते हो। मैं बाई डिफ़ॉल्ट ही रहने देता हूँ, बाकी आप अपने अपने पूल ट्राई करते रहना, देखना किसमें ज़्यादा रिवॉर्ड मिल रहा है, किसमें कम मिल रहा है। और बस मैंने ऐप डाउनलोड किया, हार्डवेयर आपके पास है ही, इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। इंटरनेट बहुत कम लगता है, बस ये है कि चौबीस घंटे इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए जब आप Mining कर रहे हो। इस डिटेल को सेव कर दिया, ठीक है। Validating wallet address, system notice, ये सिस्टम नोटिस कह रहा है भैया आपने जो वॉलेट एड्रेस डाला है उसका बैलेंस अभी जीरो है, तो हाँ मुझे पता है, ठीक है, क्योंकि नया वॉलेट आपके सामने ही बना है। वैसे ये वॉलेट का सीड फ्रेज आपको इस वीडियो में दिख गया होगा और ये डिस्पोजेबल वॉलेट आप समझ लो, क्योंकि इस वीडियो के बाद ये वॉलेट नहीं यूज़ किया जाने वाला है। तो मैं आपसे भी ये रिक्वेस्ट करूँगा कि उस वॉलेट एड्रेस को भूल जाओ, अपना खुद का वॉलेट बनाना, ये नहीं कि मेरा ही फ्रेज डाल के Mining कर रहे हो और कोई अगला बंदा निकाल रहा है। अब Mining का नीचे ऑप्शन है, ठीक है, फिर उसके बाद स्टार्ट, ओके, बस अलाउ कर देना, सिंपल। देखो फ़ोन में Mining स्टार्ट हो गई ना, अभी कोई स्पीड नहीं दिखा रहा है, zero point zero zero mega hash per second. एक तो मैं इसी मोबाइल में स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर रहा हूँ तो हार्डवेयर पावर अभी थोड़ी कम दिखाएगा, क्योंकि आपका हार्डवेयर कहीं और भी यूज़ हो रहा है तो पूरे रिसोर्स नहीं यूज़ कर पाएगा। बट अगर आपके पास कोई पुराना फ़ोन पड़ा हुआ है तो उसमें फालतू के सारे ऐप ऐप उड़ा देना, सिर्फ Mining लगा करके छोड़ देना। अब देखो four point five six mega hash per second और ये Mining स्टार्ट हो गई। नीचे आपको दिख रहा होगा ट्वेंटी थ्री एक्सेप्टेड, अभी एक भी रिजेक्ट नहीं हुआ, यानी कि इसने Mining स्टार्ट कर दी है, ठीक है। फ़ोन का टेम्परेचर दिखा रहा है, बैटरी दिखा रहा है, सब कुछ आपको दिखा रहा है, Mining हो रही है। बस अब फ़ोन को छोड़ देना है, माइन हो रहा है, होता रहेगा। और ये जो भी माइन होगा ये आपके वॉलेट में आपको मिल जाएगा। फिर वॉलेट में मिल गया, आप उसको बेच सकते हो। कैसे? अब आप सिंपली सर्च करो वेरस कॉइन और आपको दिख जाएगा कि किस किस एक्सचेंज पे आप इसे बेच सकते हो। बट फिर भी मैं आपको सजेस्ट भी कर दूंगा। देखो अभी कॉइन मार्केट कैप में इसकी वैल्यू 1.16 डॉलर दिखा रहा है, जो कि आज लगभग पाँच परसेंट डाउन गया है।
और ओवरऑल अगर आप देखो ऑल टाइम देखते हैं तो इसकी वैल्यू कहाँ तक गई हुई है इस क्रिप्टो की, लगभग तीन डॉलर तक गई हुई है आई थिंक। हाँ देखो यहाँ पर लास्ट बुल रन में लगभग तीन डॉलर तक एक कॉइन की वैल्यू गई है और उसके बाद भी लोगों ने माइन किया हुआ है और लोग माइन करते ही जा रहे हैं। ओवरऑल ये चौदह सौ छब्बीस परसेंट अप में है। अभी मोबाइल माइनिंग सपोर्ट कर रहा है तो अभी आप मोबाइल माइनिंग कर सकते हो। अच्छा, इसमें तो आपको डिटेल दिखी जाएगी, यहाँ से आप ट्रैक कर ही सकते हो। बट जैसे एक वॉलेट है, ये कोमोडो वॉलेट है, ये आपको वीरस कॉइन के ऑफिशियल वेबसाइट पे भी मिल जाएगा, आपको गूगल पे भी सर्च करोगे मिल जाएगा। जैसे इस वॉलेट में ये ऑप्शन है वीरस कॉइन का, आप इसको यहाँ से बेच और आई मीन रिसीव कर सकते हो। जैसे आपने उस वॉलेट में माइन किया, या फिर आप उस वॉलेट में यहाँ का ही एड्रेस दे दो, ये रिसीव एड्रेस दे दो और माइन जो भी होगा वो आपको इस वॉलेट में मिलेगा, कोमोडो वॉलेट में मिलेगा। फिर उसके बाद आप डेक्स में जा करके आपके पास जो भी वी आर एस सी कॉइन है यानी वीरस कॉइन है, वो एक मिनट, आपके पास जो भी वी आर एस सी यानी जो वीरस कॉइन है उसको यहाँ से सेल कर सकते हो। अभी जैसे मेरे पास जीरो है तो मैं यहाँ पे ऑप्शन नहीं सेलेक्ट कर पा रहा हूँ कि दस परसेंट सेल करना है या पच्चीस परसेंट सेल करना है, सेल कर सकते हो। और आप यू एस डी टी या ट्रॉन किसी भी चीज़ में कन्वर्ट करके अपने सेंट्रलाइज एक्सचेंज बाइनेंस, वजीरेक्स, कॉइन डी सी एक्स किसी में भी रिसीव करके फिर उसके बाद उसको डायरेक्ट सेल करके आई एन आर में अपने बैंक अकाउंट में विड्रॉ कर सकते हो। तो अगर आप क्रिप्टो में हो तो आप इस चीज़ को अच्छे समझोगे। मोबाइल माइनिंग अभी भी पॉसिबल है, बस कुछ क्रिप्टोज़ में, जैसे ये एक है जो मैंने आपको बता दिया। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई सवाल है तो नीचे कमेंट करना, मैं आपको उसके ऊपर कोई वीडियो या फिर नीचे कमेंट में ही जवाब दे दूंगा। और एक और बात कि जैसा कि आपको पता है नए क्रिप्टोज़ के एयर ड्रॉप आते रहते हैं, तो मैंने क्या सोचा है ना कि अपने Telegram ग्रुप में मैं जिन एयर ड्रॉप पे खुद भी अप्लाई करता हूँ उन एयर ड्रॉप्स को आपको शेयर करूँ। कोई पैसे वैसे लगने हैं नहीं, आपको सिर्फ अप्लाई करना है और किस्मत अच्छी हुई आपको एयर ड्रॉप मिल जाएगा। थोड़ी और किस्मत अच्छी हुई कल को वो किसी एक्सचेंज पर लिस्ट हो जाता है तो आपको फ्री फंड के पैसे मिल जाएंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना और मैं तो आपसे अगले वीडियो।